नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। देखिए, एक एरा का एंड हो चुका है एक तरीके से। जो queen Elizabeth II है, इनका छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हो चुका है और जब से इनका निधन हुआ है तब से कई सवालात जो हैं वो कहीं ना कहीं ब्रिटिश टेरिटरी में चल रहे हैं, जैसे कोहिनूर का अब आगे क्या होगा, क्योंकि इनके जो सक्सीडर बने हैं वो प्रिंस चार्ल्स बन चुके हैं, मतलब जो नए उत्तराधिकारी है उसका नाम घोषित हो चुका है, क्योंकि उनके बेटे प्रिंस चार्ल्स को ही उत्तराधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। इनका ऑफिशियली जो कोरोनेशन है वो कुछ दिनों बाद में होगा, लेकिन फिर भी कोहिनूर का क्या होगा और क्यों एक तरीके से सिग्निफिकेंस बन जाती है queen Elizabeth II, ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे आप न्यूज़ देख पा रहे होंगे शायद, Queen Elizabeth II Britain's longest reigning monarch dies at 96, मतलब एक तरीके से इनका जो नाम है दुनिया के सबसे लंबे शासनकाल में शामिल है। उसके साथ साथ प्रिंस चार्ल्स को अब नया किंग जो है वो मानित कर दिया गया है और उसके बाद में क्वीन एलिजाबेथ की डेथ के बाद जो कोहिनूर क्राउन है उसकी बात भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है, क्योंकि अब ये जो कोहिनूर क्राउन है ये प्रिंस चार्ल्स की जो वाइफ है उनके पास शायद जा सकता है। खैर जो भी है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे काफ़ी अच्छे भाषा में। इसे प्रस्तुत करता हूँ मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर याद दिला दूँ, adda247 जो एप्लीकेशन है वो आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हैं अपनी एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन को बूस्टअप करने में। उसके साथ साथ देखिए, यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो इसी एप्लीकेशन पर कोर्सेज में जाके आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं, जिसको pre plus mains plus CSAT की कंबाइंडली तैयारी के लिए बनाया गया है। ये कंप्लीट इवनिंग फाउंडेशन बैच है, लाइव बैच है, 900 घंटे के लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, e notes, quiz based lecture, PDF सब कुछ आपको मिलेगा। और 5 सितंबर से ये कोर्स जो है वो लॉन्च हो चुका है, तो आप इसको एनरोल कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपको यदि इस कोर्स के परचेज करने में यदि डिस्काउंट चाहिए तो वाई फाइव सेवन जो टू कोड है वो आप यूज़ करें और हैवी डिस्काउंट आपको मिलेगा। और साथ ही साथ यदि आप स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ पर स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम की तैयारी करते हुए भी अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं। यहाँ पर कोर्स काफ़ी अच्छे अच्छे अवेलेबल हैं और यदि आपको ये प्राइस भी ज़्यादा लग रही हो तो आप वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो यूज़ करके स्टेट पीसीएस का कोई भी कोर्स जो है एनरोल कर सकते हैं। उसके साथ साथ यदि आप इस कोड को यूज़ करें तो बैंकिंग, एसएससी, रेलवे कोई भी कोर्स हो आप एनरोल कर सकते हैं। और देखिए, वैसे भी अच्छे अच्छे कोर्सेज जो हैं वो आपकी सुविधा के लिए बनाए गए हैं और प्राइस सेगमेंट काफ़ी ज़्यादा कम है, प्राइस बहुत कम है, कंटेंट काफ़ी अच्छा है, फैकल्टी काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो आप इनका फ़ायदा उठा सकते हैं। अच्छा देखिए, queen Elizabeth II का एक बेसिक इंट्रोडक्शन यदि हम दें तो 21 अप्रैल 1926 को यूनाइटेड किंगडम में इनका जन्म हुआ था और आठ और 8 सितंबर 2022 मतलब 96 ईयर्स की ये जो है इनकी डेथ जो है हुई है। इनकी डेथ हुई है स्कॉटलैंड के अंदर। इनका पूरा नाम जो है elizabeth Alexandra Mary Windsor था और इनके जो पति है इनका नाम था प्रिंस फिलिप। ओके, तो ये सब चीज़ें बेसिक इंट्रोडक्शन है। और एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि ब्रिटेन की महारानी जो elizabeth II है वो इसलिए फेमस काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि उनके नाम दुनिया के सबसे लंबे शासनकाल में शामिल है। एक तरीके से 70 वर्षों तक इन्होंने ब्रिटेन पर शासन किया है। और वैसे भी अब देखिए जहाँ तक हमारे सामने न्यूज़ आ रही है और बेसिकली न्यूज़ का कंफर्मेशन जो है वो ये है कि प्रिंस चार्ल्स को अब अपॉइंट कर दिया गया है एज ए सक्सेसर और प्रिंस चार्ल्स जो है अब से नए किंग जो है वो ब्रिटेन के माने जाएंगे। और प्रिंस चार्ल्स का देखिए जो पूरा नाम है वो चार्ल्स फिलिप आर्थर जॉर्ज है, जो प्रिंस फिलिप और elizabeth II के सबसे बड़े बेटे माने गए हैं। तो इन्हीं को सक्सेसर जो है वो भी चुना गया है। तो अब ये जो है ये ब्रिटेन के नए किंग जो है वो बन चुके हैं। और देखिए वैसे भी महारानी का जो अंतिम संस्कार है वो उनकी मृत्यु के 10 दिन बाद होगा, इसीलिए आप शायद ये जो नाम है ऑपरेशन यूनिकॉर्न वो भी काफ़ी ज़्यादा शायद न्यूज़ में सुन पा रहे होंगे। दो ऑपरेशन का नाम आप सुन रहे होंगे, एक तो ऑपरेशन यूनिकॉर्न, एक या फिर ऑपरेशन लंदन ब्रिज। अब इन दोनों में से कौन सा जो है इम्प्लीमेंट किया जा चुका है जब से महारानी elizabeth II की डेथ हुई है तब से ये दोनों ऑपरेशंस के नाम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ रहे हैं। तो देखिए ये जो ऑपरेशन है दरअसल इनके फ्यूनरल से जुड़े हुए हैं। और अब चूंकि स्कॉटलैंड में इनकी मृत्यु हुई है और स्कॉटलैंड का जो राज्य पशु है वो है यूनिकॉर्न, तो ऑपरेशन यूनिकॉर्न नाम से ये जो फ्यूनरल प्रोग्राम है वो सेट किया गया है और अब 10 दिन बाद इनका फ्यूनरल होगा। तब तक जो भी प्रक्रियाएं की जाएगी, जो भी एक्टिविटी की जाएगी वो ऑपरेशन यूनिकॉर्न के अंदर की जाएगी। तो देखिए 10 दिन बाद इनका फ्यूनरल होगा, मतलब अंतिम संस्कार होगा। इससे पहले उनको ताबूत, मतलब उनके ताबूत को उनकी मृत्यु के 5 दिन बाद लंदन के बकिंघम पैलेस तक जो औपचारिक मार्ग है वहाँ से लेकर वेस्टमिंस्टर के पैलेस तक ले जाया जाएगा, जहाँ महारानी 3 दिनों तक उस राज्य में रहेगी। इस दौरान लोग जो है अपने अंतिम दर्शन कर सकेंगे और यह स्थान जो है रोज़ाना 23 घंटे खुला रहेगा और अंतिम संस्कार का जो दिन है वो राष्ट्रीय शोक का दिन जो है वो मनाया जाएगा। तो ऑपरेशन यूनिकॉर्न जो है वो इसी से संबंधित है। अगर इनकी डेथ लंदन में होती, मतलब ब्रिटेन में होती या फिर बकिंघम पैलेस में होती, तो ऑपरेशन लंदन ब्रिज जो है वो लॉन्च किया जाता इनके फ्यूनरल प्रोग्राम के लिए या फिर उसकी एक्टिविटीज़ को इंप्लीमेंट करने के लिए। ओके, तो ये बेसिक सा एक आइडिया है कि ऑपरेशन यूनिकॉर्न जो आप न्यूज़ में सुन रहे हैं दरअसल वो क्या है। अच्छा, कोहिनूर से जुड़ा हुआ जो तथ्य है उसको भी हम डिस्कस करते हैं। देखिए महारानी elizabeth II जो है वो सोने और प्लेटिनम से बनी हुई जो जो इनका मुकुट है वो पहनती थी, जिसमें कोहिनूर हीरा जो है अटैच था। ये कोहिनूर हीरा जो है वो लगभग 105 कैरेट का है और इसके अलावा इस पूरे ताज के अंदर लगभग दो हज़ार आठ सौ सड़सठ हीरे मौजूद हैं। इस मुकुट में हीरे जड़ित चांदी के माउंट हैं और ये बड़े पैमाने पर टेबल गुलाब और शानदार जो कटआउट है उससे बनाया गया है। लगभग 3600 करोड़ रुपए इसकी जो पूरी प्राइस है वो डिनोट की जाती है। और सोने के माउंट से जुड़े हुए कई रंगीन जो रत्न है, जो नीलम है, जो पन्ना है, जो मोती है, वो इस क्राउन में शामिल है। और इसको देखिए महारानी elizabeth जो है कई मौके पर पहनती थी। और यहाँ पर जो आप ये ब्लू कलर का जो एक देख पा रहे हैं, ये जो डायमंड, इसी को कोहिनूर कहा जाता है, जो भारत की गोलकुंडा खान से निकाला गया था। 800 साल का इतिहास काफ़ी शानदार रहा है कोहिनूर का भी, और कैसे जैसे ये जो है अब भारत का जो कोहिनूर है वो ब्रिटेन पहुंच गया था और महारानी elizabeth का जो ताज है उस पर लगाया गया था कोहिनूर। लेकिन चूंकि अब जो किंग बने हैं वो एक मेल है, तो इनकी जो पत्नी है कैमिला, जो कैमिला इनकी पत्नी है, उनको उनके क्राउन के ऊपर ये जो कोहिनूर है वो अटैच किया जाएगा। ये बातें हमारे सामने आ रही हैं। और इनके क्राउन की यदि हम बात करते हैं तो लगभग एक दशमलव दो आठ किलो का वजनी ये पूरा क्राउन है, जिसमें रंगीन हीरे रत्न जो है वो जड़े हुए हैं। और वैसे भी देखिए इसकी जो घोषणा है वो शुरू में ही हो गई थी कि इस साल की शुरुआत में ही एक तरीके से महारानी elizabeth II ने घोषणा करी थी कि उनकी पत्नी की जो प्रिंस की पत्नी है कैमिला, जिसको डचेस ऑफ कॉर्नवाल कहा जाता है, ये सिंहासन कर जब बैठेंगी तो उसके बाद में ये जो क्राउन है वो इनको सौंप दिया जाएगा। मतलब एक तरीके से क्वीन कंसर्ट बन जाएगी। जब ऐसा होगा तो कैमिला को रानी माँ का जो प्रसिद्ध कोहिनूर ताज है वो मिल जाएगा। ये बात जो है वो पहले ही डिस्कस की जा चुकी है ऑफिशियली। तो ये अभी प्रेजेंट टाइम पे किंग बन चुके हैं और इनकी जो वाइफ है कैमिला, इनको कोहिनूर का जो ताज है वो अब पहनाया जाएगा। उसके साथ साथ देखिए आप सोच पा रहे होंगे कि इनके पास में क्या-क्या पावर जो है आ गई है किंग बनते ही। तो देखिए महारानी elizabeth जो है ब्रिटेन के अलावा 14 राष्ट्रमंडल देशों की महारानी भी थी। अब किंग चार्ल्स जो है वो इन देश के राजा होंगे और अब राजा के पास में देश में सरकार नियुक्त करने का अंतरिम अधिकार होगा। इवन चुनाव होंगे, लेकिन एक तरीके से जो प्रेसिडेंट का पद है वो दिया जाएगा और उसके साथ साथ आम चुनाव जीतने वाली पार्टी के नेता को आमतौर पर बकिंघम पैलेस में बुलाया जाता है, जहां उनके सरकार बनाने के लिए जो औपचारिक रूप से आमंत्रण है वो भी दिया जाता है। तो ये सब पावर्स जो है अब किंग के हाथ में जा चुकी हैं। वहीं पहले रानी जो है दूसरे देशों से आने वाले राष्ट्राध्यक्षों की मेजबानी करती थी, लेकिन अब उनकी जगह किंग चार्ल्स थर्ड जो है यानी चार्ल्स फिलिप आर्थर जॉर्ज जो है वो ये काम जो है अब आगे करेंगे।
अच्छा, इनकी इंडिया विजिट के लिए हम बात करते हैं तो महारानी जो है वो भारत में तीन बार आई है अभी तक। मतलब जब से भारत आज़ाद हुआ है तब से भारत में जो queen elizabeth II है वो तीन बार आ चुकी है। पहली बार वो 1961 में आई थी, दूसरी बार 1983 में और तीसरी बार 1997 में आई थी। 1961 में जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो पीएम थे, उसके बाद में इंदिरा गांधी 1983 में पीएम थी, उसके बाद 1997 के अंदर यदि हम बात करें तो उस समय के आर नारायणन जो थे प्रेसिडेंट थे और उसके साथ साथ जो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी वो बस बनने ही जा रही थी। उस समय queen elizabeth जो है भारत में आई थी। और queen elizabeth जो है भारत में अपने पति जिनका नाम है प्रिंस फिलिप उनके साथ में आए थे और ये तीन बार वैसे ही भारत में आ चुकी हैं। इनसे पहले यदि हम बात करते हैं तो 1911 के अंदर 1911 में जो महारानी elizabeth II है उनके दादा जो किंग जॉर्ज पंचम हैं और क्वीन मैरी ये भारत आए थे। तभी दिल्ली दरबार जो है वो सजाया गया था और दिल्ली को भारत की कैपिटल बनाया गया था। और आज जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट चल रहा है वो जो पूरा राजपथ का रिनोवेशन चल रहा है वो उसी उसी राजपथ का रिनोवेशन चल रहा है जहां पर दिल्ली दरबार जो है वो सजाया गया था 1911 में, जब जॉर्ज पंचम जो है भारत आए थे। इनका कोरोनेशन जो है वो भारत में हुआ था। उससे पहले भारत की जो राजधानी थी वो कोलकाता बनाई गई थी, लेकिन 1911 के बाद में भारत की राजधानी जो है, जो इंडिया की कैपिटल बनी, वो दिल्ली बनी थी। तो जॉर्ज पंचम जो है वो एक तरीके से queen elizabeth II जो है इनके दादा हैं। ओके, और 50 साल बाद देखिए वह ब्रिटिश शाही परिवार से भारत आने वाली पहली शाही मेहमान थी, क्योंकि उससे पहले मतलब 1911 में जब जॉर्ज पंचम आए थे उसके बाद में, उसके बाद पूरे 50 साल के बाद में 1961 में राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रेसिडेंट थे उनके आग्रह करने पर queen elizabeth भारत आई थी 50 सालों के बाद में। तो 50 सालों के बाद में ब्रिटिश शाही परिवार से भारत आने वाली पहली शाही मेहमान जो है वो queen elizabeth मानी गई थी। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हुई थी उस समय। तो ये काफ़ी एक रोचक इतिहास रहा है queen elizabeth II का, और जो अपडेट्स हमारे सामने आई हैं कि आगे क्या-क्या कदम उठाए जाएंगे वो आप शायद इस वीडियो में जान चुके होंगे। तो ये था इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक शेयर करते रहें। धन्यवाद।